Next topic we are going to discuss is types of limited company. अभी हमने यहाँ पर लिमिटेड कंपनी डिस्कस किया है। इस लिमिटेड कंपनी की डिफरेंट टाइप्स होती हैं। उन टाइप्स के अंदर जो पहली टाइप है that is private company, private limited company and the other one is public limited company. अब इसमें क्या फर्क है, इन डिफरेंसेस को हमने थोड़ा सा देखना है कि लिमिटेड कंपनी में प्राइवेट लिमिटेड कंपनी क्या होती है और पब्लिक लिमिटेड कंपनी क्या होती है। स्टार्टिंग विद सबसे पहले नाम का फर्क। कंपनी का नाम लिखा हुआ है, उस नाम को पढ़कर ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये कंपनी पब्लिक लिमिटेड है या प्राइवेट लिमिटेड है। वो फर्क क्या है, अगर फर्ज करें कि आपके पास जो है बिजनेस का नाम है एक्स लिमिटेड, बिजनेस का नाम क्या है जी, एक्स लिमिटेड, तो वो कौन सी कंपनी होगी, प्राइवेट कंपनी। और अगर एक पब्लिक कंपनी है तो उसके लिए लाजमी है कि it will be PLC limited, X PLC limited. Public limited के नाम के साथ पीएलसी होना चाहिए। अज्यूमिंग अगर हम अपनी कंपनी खोलें, मैं अपनी कंपनी खोलूं और वो प्राइवेट कंपनी होगी तो उस कंपनी का नाम होगा एबीसी लिमिटेड। अगर मैंने सिर्फ एबीसी लिमिटेड नाम रखा, आपने एक नाम पढ़ा एबीसी लिमिटेड का, तो वो इंडिकेट कर रहा है कि वो कंपनी कौन सी है, प्राइवेट है। सेम तरीके से अगर पब्लिक कंपनी होगी तो उसके नाम के साथ according to law, according to UK law लाजमी तौर पे नाम अटैच होगा कौन सा, पीएलसी लिमिटेड का। उसके बाद ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, क्या ये शेयर्स आपस में ट्रांसफर कर सकते हैं? आंसर is कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर not without consent, not private company के अंदर not without consent, not without consent, जबकि पब्लिक के अंदर इजीली ट्रांसफरेबल है, इजीली ट्रांसफरेबल है। प्राइवेट कंपनी के अंदर जो तादाद है लोगों की, जो शेयर होल्डर्स की तादाद है, वो बहुत कम होती है और वो सिर्फ और सिर्फ एक सर्कल के अंदर रहते हुए, जिसमें आपके दोस्त, आपके जानने वाले, अजीज रिश्तेदार वगैरह, वही लोग मिलकर उस कंपनी का हिस्सा बन रहे होते हैं। जबकि पब्लिक के अंदर नाम से जाहिर है कि ओनर्स कौन होंगे, आम पब्लिक, ऐसे लोग होंगे जिनको शायद आप कभी जिंदगी में मिले ना हो, ऐसे लोग होंगे जो कि आप शायद आप उनको जानते भी ना हो, वो लोग उस कंपनी का हिस्सा बन सकते हैं। तो यहां पर अगर आपने प्राइवेट कंपनी में अपने शेयर्स को ट्रांसफर करना है तो आपको लाजमी तौर पर बाकी शेयर होल्डर्स की भी कॉन्सेंट लेनी पड़ेगी कि हम जिसको शेयर्स बेच रहे हैं, जाहिर सी बात है वो बंदा आपकी कंपनी का हिस्सा बनेगा, तो उसको हिस्सा बनने के लिए आप लोगों की कॉन्सेंट का होना, आप लोगों की रजामंदी का होना, आप लोगों की मर्जी का होना जरूरी है। जबकि पब्लिक के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। पहले जो लोग शेयर होल्डर्स हैं, हम कौन सा उनको जानते हैं, वो कौन सा हमारे दोस्त रिश्तेदार है, तो भाई किसी को भी शेयर्स आप इशू कर सकते हो, किसी को भी आप शेयर्स अपने ट्रांसफर कर सकते हो, उसमें कोई लिमिट नहीं है। और नॉर्मली पब्लिक लिमिटेड कंपनी के जो शेयर्स होते हैं वो स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड हो रहे होते हैं। जैसे हर किसी किसी भी बिजनेस में किसी भी प्रोडक्ट की कोई मार्केट होती है तो शेयर्स जो एक्सचेंज होते हैं, जो ट्रेड होते हैं, they are traded at stock exchange. Shares को ट्रेड कहाँ किया जाता है? स्टॉक एक्सचेंज में। डायरेक्टर्स कौन होंगे? प्राइवेट कंपनी के डायरेक्टर्स कौन होंगे? प्राइवेट कंपनी के डायरेक्टर्स उस बंदे को बने, वो बंदा बनेगा जिसके पास सब्सटेंशियल शेयर्स हैं उस कंपनी के। वोटिंग राइट्स होते हैं, वोट करते हैं, आप इलेक्ट करते हो। तो जब एक बंदे के पास सब्सटेंशियल शेयर्स मौजूद हैं अपनी ही प्राइवेट कंपनी के, तो he can appoint himself as a director, तो वो खुद को जो है वो अपने तौर पर इलेक्ट, इलेक्ट करवा सकता है। जबकि पब्लिक के अंदर जरूरी नहीं है कि आपके पास शेयर्स हों, क्योंकि ये सारी अथॉरिटी किसके पास है? ये सारी अथॉरिटी पब्लिक के पास है कि वो अपनी कंपनी को चलाने के लिए किन लोगों को शेयर, किन लोगों को डायरेक्टर बनाना चाहते हैं। तो डिफरेंस अगर करें तो जिन लोगों के पास भी प्राइवेट कंपनी में सब्सटेंशियल शेयर्स होंगे वो प्राइवेट कंपनी के डायरेक्टर्स हो जाएंगे। लेकिन अगर आपके पास कम शेयर्स भी हैं तो still you can manage to be the director of the company, अगर आपके ऊपर शेयर होल्डर्स का आशीर्वाद है जो कि आपको इलेक्ट करवाकर वहां पर पहुंचा सकते हैं। सोर्सेज ऑफ कैपिटल, इसका पैसा कहां से आएगा? पब्लिक से। पब्लिक लिमिटेड कंपनी का पैसा कहां से आएगा? पब्लिक से आएगा। लोग इन्वेस्ट करेंगे, शेयर्स खरीदेंगे। जबकि प्राइवेट के अंदर पैसा आएगा प्रोमोटर से। Who are the promoters? जो कंपनी को एस्टेब्लिश करते हैं, जो कंपनी को बनाने का ख्याल लेकर आते हैं, जो कंपनी को बनाते हैं, कंपनी को एस्टेब्लिश करते हैं, they people are known as promoters. तो यहां पर जो पैसा होगा वो कहां से आएगा? प्रोमोटर से आएगा, या फिर इन्वेस्टर से आ सकता है, या फिर वेंचर से। वेंचर से, वेंचर क्या होता है? वेंचर का मतलब होता है कोई भी कॉन्ट्रैक्ट। एक वर्ड हम यूज करते हैं जॉइंट वेंचर का। जॉइंट वेंचर का मतलब ये होता है, अज्यूमिंग कि मेरी एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है और उस कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए मुझे एक बंदे की जरूरत है जो कि मुझे लैंड प्रोवाइड करे। I can construct on it but still I need some money, मुझे कुछ पैसे चाहिए और जो कि मैं लैंड परचेज करूं, तो या तो कोई मुझे लैंड परचेज करवा दे या फिर मुझे वो लैंड प्रोवाइड कर दे ताकि उसके ऊपर हम कोई हाउसिंग सोसाइटी बना सकें। तो वो जो लैंड प्रोवाइडर होगा या लैंड के लिए पैसा प्रोवाइडर होगा, दैट बंदा will be our venture. वो हमारे साथ वेंचर कर रहा होगा, वो हमारे साथ जॉइंट वेंचर कर रहा होगा, जॉइंट प्रोजेक्ट कर रहा होगा। तो उस प्रोजेक्ट में, अ, स्किल्स मेरी यूज हो रही है, कंस्ट्रक्शन मेरी यूज हो रही है, जबकि पैसा जो है वो मेरा जो मुझसे जॉइंट वेंचर कर रहा है उस बिजनेस के अंदर, उस, उस, उस प्रोजेक्ट के अंदर, that person will be providing me with the money और कैपिटल। तो ये बेसिकली कुछ डिफरेंस हमने पढ़े। प्राइवेट में नाम के साथ क्या आएगा? एक्स लिमिटेड, जबकि पब्लिक के नाम के साथ क्या आएगा? PLC limited. Without consent आप शेयर्स ट्रांसफर नहीं कर सकते, जबकि यहां पर आप इजीली जिसको चाहो शेयर्स ट्रांसफर कर सकते हो। You can go to the stock exchange and sell your shares.
डायरेक्टर्स वो लोग होंगे प्राइवेट के अंदर जिनके पास सब्सटेंशियल शेयर्स होंगे, ज्यादा तादाद में शेयर्स होंगे, ताकि वो इलेक्ट होकर शेयर होल्डर के, अ, तौर पर इलेक्ट होकर डायरेक्टर की पोजीशन पर आ सकें। जबकि यहां पर अगर किसी बंदे के पास कम शेयर्स भी हैं, still he can manage to be the director, because ये सब कुछ इलेक्ट कौन करवा रहा होता है, शेयर होल्डर्स इलेक्ट कर रहे होते हैं। नेक्स्ट वन is कि पैसा कहां से आएगा, पब्लिक लिमिटेड कंपनी का पैसा पब्लिक से, जबकि शेयर होल्डर्स के पास प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में जो पैसा होगा वो प्रोमोटर्स या वेंचर से आएगा। प्रोमोटर्स मैंने डिस्कस किया कि जो लोग कंपनी को बनाते हैं, कंपनी को ख्याल करते हैं, कंपनी को स्टैब्लिश करते हैं, they are known as the promoters. Whereas the venture में क्या होगा, वेंचर ये होगा कि आपने और एक और बंदे ने मिलकर कोई कारोबार किया तो उसने आपको पैसा प्रोवाइड किया, तो वो पैसा भी आप अपनी प्राइवेट कंपनी में यूज कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। हमने इतना एलोबरेट किया है इस टॉपिक को, तो कुछ फायदे होंगे, कुछ नुकसानात भी होंगे किस चीज के, लिमिटेड कंपनी के। तो क्या क्या एडवांटेज हैं, क्या क्या डिसएडवांटेज हैं, थोड़ा एक एक करके डिस्कस करते हैं। नंबर वन, मोर मनी, ज्यादा पैसा होगा। पब्लिक लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी, चाहे वो प्राइवेट हो या पब्लिक हो, comparison to the sole trader and partnership, partnership और सोल ट्रेडर के कंपैरिजन में इन लोगों के पास ज्यादा पैसा होगा। उसका रीजन है इनके पास इन्वेस्टर ज्यादा हैं। सोल ट्रेडर बेचारे के पास एक अकेला बंदा है, वो अपनी तमाम तर जमा पूंजी को भी लेकर आ जाए तो फिर भी that will be limited. Same applies in the partnership as well कि वहां पे भले एक से ज्यादा लोग हैं but still there is a limit, दो या दो से ज्यादा, but still there is a limit. और वो सब मिलकर भी अगर इन्वेस्ट करते हैं तो फिर भी कहीं ना कहीं जाकर वो लिमिट आ जाएगी, उससे ऊपर आप नहीं जा सकोगे। जबकि कंपनी के अंदर, खास तौर पर पब्लिक लिमिटेड कंपनी के अंदर, क्योंकि अनलिमिटेड शेयर होल्डर्स हैं, अनलिमिटेड पब्लिक इस, इस कंपनी का हिस्सा बन सकती है, तो there is no restriction, आप जितना चाहो पैसा उसमें रेज कर सकते हो। Reduce risk, reduce risk, risk reduce हो गया कैसे? इस लिमिटेड वर्ड की वजह से, इस वर्ड लिमिटेड की वजह से इन कंपनी का रिस्क क्या हो गया, लिमिट हो गया, रिड्यूस हो गया। क्यों? अब आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया वो तो रिस्क पर है, पर आपके प्राइवेट जो, जो आपकी प-, पर्सनल एसेट्स हैं वो रिस्क पर नहीं है। क्यों? क्योंकि जो सोल ट्रेडर में और पार्टनरशिप एक अनलिमिटेड लायबिलिटी का डिसएडवांटेज था वो ये था कि उन लोगों को हर वक्त ये तलवार लटक रही हो रही थी कि भाई अगर हमारे बिजनेस ने हमारा लॉस पूरा नहीं किया तो फिर हमारे पर्सनल एसेट्स, हमारा घर, हमारी गाड़ी, हमारे बाकी की जायदाद ये जाएगी, जिससे हमारा बिजनेस का लॉस पूरा होगा। जबकि पब्लिक लिमिटेड या लिमिटेड कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं वो इस परेशानी से दूर हैं। क्यों दूर हैं? क्योंकि उनको ये पता है कि अगर ये कंपनी लॉस में भी गई तो हमारा अगर डूबेगा तो बस उतना ही डूबेगा जितना हमने इस बिजनेस में इन्वेस्ट किया था, बस फर्दर हमसे हमारे पर्सनल एसेट्स तक बात नहीं आएगी। देयरफॉर रिड्यूस रिस्क हो गया। एक और चीज, सेपरेट लीगल पर्सनैलिटी है। डिस्कस अर्लियर कि जो कंपनी होती है वो लॉ की नजर में सेपरेट है। अगर असलम जनरल स्टोर पे कोई बंदा केस करेगा तो वो केस बेसिकली असलम भाई पर ही होगा, तो असलम भाई बेचारे को असलम जनरल स्टोर के मामलात को भी भुगतना पड़ेगा। लेकिन अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी की क्योंकि सेपरेट लीगल पर्सनैलिटी है, लॉ की नज़र में कंपनी सेपरेट, उसके शेयर होल्डर्स, उसके डायरेक्टर्स अलग हैं, तो they are not accountable for the acts of the company. Company ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो कंपनी खुद भुगतेगी, कंपनी उसको भुगतेगी, कंपनी उसके मामलात देखेगी। क-, कोई बंदा कंपनी पे केस करेगा, डायरेक्टर पे केस नहीं करेगा। कंपनी सामने वाले पे केस करेगी, डायरेक्टर को जाके पेशियां नहीं भुगतनी है कि डायरेक्टर को जाकर नहीं कहना कि जी मैं आप पर केस कर रहा हूं। Next one is no restriction. किस चीज की रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जितना मर्जी आप पैसा रेज कर सकते हैं, जितना मर्जी आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं, और एक्सपेंशन भी पॉसिबल है, रिस्ट्रिक्शन नहीं है एक्सपेंशन में। रीजन क्या है, पैसा आपके पास है, अगर और एक्सपेंड करना है, बिजनेस ग्रोइंग है, सोल ट्रेडर या पार्टनरशिप बेचारों के पास लिमिट होती है, still if they are doing very well but still वो एक्सपेंशन पॉसिबल नहीं होती है, वो एक्सपेंड नहीं कर पा रहे होते हैं क्योंकि उनके पास कैपिटल रिस्ट्रिक्टेड है, उनके पास मैन पावर रिस्ट्रिक्टेड है, उनके पास कंट्रोल पावर रिस्ट्रिक्टेड है। पर यहां पर तो सारा खेल ही तमाशा किस चीज का है, पैसों का। पैसा इनके पास है तो जितना चाहे अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं। अब now discussing some disadvantages. ज्यादा कंपनी में डिसएडवांटेज नहीं है, बट एक दो अगर हम डिस्कस करें, starting with the number 2 first, less power of owners. Sole trader में और पार्टनरशिप में एडवांटेज ये होता है कि ओनर और कंट्रोल एक बंदे के पास है, तो अच्छा खासा कंट्रोल है, सारे मामलात उसके सामने हैं, तम सब चीज़ें वो खुद मैनेज कर रहा होता है, तमाम अच्छे बुरे का वो खुद जिम्मेदार होता है। और जाहिर सी बात है कि जब उसके पास कंट्रोल है तो कहीं ना कहीं उसकी पूरी कोशिश क्या होती है कि जी मेरा पैसा है, मैं इसको बढ़ाऊं, मैं इसमें बेहतरी लेकर आऊं, उसमें एफर्ट का ताल्लुक होता है, एफर्ट ज़्यादा होती है। लेकिन कंपनी के अंदर क्या है, इन बेचारों के पास कोई इतनी पावर नहीं है, सिवाय इसके कि भाई बहुत बुरे हैं ना हम, तो जाओ छोड़ के चले जाओ, जाके अपने शेयर ट्रेड स्टॉक के एक्सचेंज में सेल कर दो, बस। चलाने वाले कौन है? डायरेक्टर्स चलाने वाले। तो डायरेक्टर्स जब चलाएंगे तो डायरेक्टर्स जाहिर सी बात है पब्लिक के पैसे के ऊपर खेल रहे होते हैं, जिसके ऊपर ओनर्स का कोई कंट्रोल नहीं होता। तो हमें उनके जो भी उनकी डिसीजन मेकिंग है, जो भी उनकी पॉलिसी मेकिंग है, उसको थोड़ा सा सर नगू करके, सर झुकाकर उनकी पॉलिसीज के मुताबिक हमें अपनी कंपनी को चलाना पड़ता है। लास्ट पॉइंट is disadvantage के अंदर, that is legal compliance cost. बेटा जी सोल ट्रेडर के लिए कोई लॉ अप्लाई नहीं है, पार्टनरशिप के लिए कैसे ऑपरेट करना है कैसे ऑपरेट नहीं करना, कोई लॉ अप्लाई नहीं होता। लेकिन कंपनी का तमाम मामला ही क्या है, उस सारे का सारा कहानी किस चीज की है, that is according to law. Company के अंदर कंपनी के बनने से लेकर कंपनी चलेगी कैसे, कंपनी बढ़ेगी कैसे, कंपनी में कौन डायरेक्टर होगा, मीटिंग कैसे होगी, काम कैसे होगा, डायरेक्टर्स क्या होते हैं, उनकी पावर्स क्या होती हैं, ड्यूटीज क्या होती हैं, ये सब कुछ आपको लॉ बताता है। ये सारी की सारी कहानी आपको लॉ डिस्कस करके देता है और आपको उस लॉ के मुताबिक ही चलना पड़ता है, उन लॉज को कंप्लाई करना पड़ता है जिसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। एक छोटी सी कॉस्ट अगर देखो कि क्योंकि तमाम मामलात लॉ के हैं और हो सकता है कि जो डायरेक्टर्स हैं उनमें कोई लॉ का, अ, नॉलेज ना रखता हो, तो you have to hire legal adviser.
और जब आप लॉ को कंप्लाई करोगे, कोई फाइन पे करना पड़ता है, कोई पेनल्टीज पे करनी पड़ती है, कहीं पे रजिस्ट्रेशन फीस पे करनी पड़ती है, तो वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं आपके लिए एक डिसएडवांटेज है, क्योंकि कंप्लायंस की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। आपने अगर अपने बिजनेस को, लॉ को, कंपनी को लॉ के मुताबिक कंप्लाई करवाना है तो कहीं ना कहीं you have to bear the cost. ये हमने डिस्कस किया जी। लिमिटेड कंपनी को थोड़ा सा हमने मजीद एलोबरेट किया, जिसमें डिफरेंस देखा है प्राइवेट और पब्लिक कंपनी का, और कुछ एडवांटेजेस और कुछ डिसएडवांटेजेस देखे हैं of a limited company. Profit oriented, non profit oriented और प्राइवेट सेक्टर हमने यहां तक पूरा कंप्लीट कर लिया।